Hello friends, I am Shashikala Kanojia and you are watching your YouTube channel Josh Legal Knowledge. So today we will cover the section 30, 78, 78 under the TPA Act, Transfer of Property Act 1882. इस सेक्शन में क्या बात करता है? इस सेक्शन को हम बेर एक्ट के पढ़कर, बेर एक्ट से पहले पढ़ेंगे, उसके बाद हम सेक्शन को समझेंगे कि क्या होता है। पर मैं इस सेक्शन को पढ़ाने से पहले आपको एक चीज़ बताती हूँ कि ये सेक्शन एक एक्सेप्शन भी बताता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ए है, उसने अपनी प्रॉपर्टी मोर्टगेज करी है बी को, ए ने अपनी प्रॉपर्टी मोर्टगेज की है बी को, तो यहाँ पर हमारा ए क्या है मॉर्टगेजर, बी क्या है मॉर्टगेजी। इसने जब प्रॉपर्टी बी को मॉर्टगेज की है उसके दौरान ही, ड्यूरिंग द मॉर्टगेज टाइम पर ही उसने ए ने उसी प्रॉपर्टी को सी को भी मॉर्टगेज कर दिया है और उससे लोन ले लिया। लोन तो दोनों से लेगा तभी उसने अपनी प्रॉपर्टी को मॉर्टगेज किया है। तो यहाँ पर इस सेक्शन में ये बात बोलता है, वैसे तो हमें ये पता है कि अगर कोई, अगर उस मतलब मान लो वो प्रॉपर्टी जब बिचेगी या जो मॉर्टगेजर है वो सबसे पहले किसका पैसा देगा, तो ये एप्लीकेबल क्या होता है, ये एप्लीकेबल हमें, हमें पता है कि प्रायर जो मॉर्टगेजी होता है वो सब्सिक्वेंट मॉर्टगेजी से पहले उसको जो पैसे दिए जाते हैं वो उसको दिया जाएगा, वो एप्लीकेबल होता है। तो यहाँ पर प्रायर मॉर्टगेजी कौन है, बी। तो बी एंटाइटल है पहले पैसा लेने से एज कंपेयर टू सी के। तो बट इस सेक्शन में क्या बोल रखा है, इस सेक्शन में पोस्टपोनमेंट के बारे में बोल रखा है, postponement of prior mortgage mortgagee. इसमें ये सेक्शन में बोल रखा है, जैसे कि मान लो अब ए ने बी को भी दिया, ए ने सी को भी दिया। अभी हमने पढ़ा कि हमारा प्रायर मॉर्टगेजी को सबसे पहले पैसा जाएगा, बट इस सेक्शन में ये बात बोलता है कि अगर जो हमारा प्रायर मॉर्टगेजी है वो कोई फ्रॉड करता है या मिसरिप्रेजेंटेशन करता है या ग्रोस नेगलेक्ट करता है, तो इस सिचुएशन में जो सब्सिक्वेंट मॉर्टगेजी है वो प्रिवेल कर देगा किसको, प्रायर मॉर्टगेजी को। इसी सेक्शन में ये बात बोल रखी है। बट यहाँ पर ये बहुत ज़रूरी है कि जो प्रायर मॉर्टगेजी है उसके द्वारा क्या होना चाहिए, उसके द्वारा कोई फ्रॉड होना चाहिए या कोई ग्रॉस नेग्लिजेंट या मिसरिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। तो हम इसको सेक्शन के साथ पढ़ते हैं और समझते हैं। Where though the fraud, misrepresentation or gross neglect of profit mortgagee, another person has been induced to advance money on the security of the mortgage property. The prior mortgagee shall be postponed to the subsequent mortgage, mortgagee. तो यहाँ पर क्या है, जो प्रायर मॉर्टगेजी है वो पोस्टपोन हो जाएगा, वो थोड़ी देर रुक जाएगा, सब्सिक्वेंट मॉर्टगेजी को सबसे पहले पैसा मिलेगा। इस सेक्शन को लाने का एक मेन मोटिव ये था जैसे कि मान लो जो ए है और बी है, उसने उसको मॉर्टगेज किया उस प्रॉपर्टी को। मान लो क्या पता वो दोस्त हो उसका या कोई रिलेटिव हो, अब उसने सेम उसी प्रॉपर्टी पर सी से भी मतलब सी को भी मॉर्टगेज कर दिया। तो यहाँ पर क्या है, क्या पता ए और जो बी है उसमें ऐसा भी कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है कि हाँ यार हम फ्रॉड करते हैं, इस प्रॉपर्टी को जब सेल आउट करेंगे तो हम ये कह देंगे कि तूने मेरे को जितना पैसा दिया था वो इस प्रॉपर्टी को सेल करने के बाद उतना पैसा सब तेरा है, तो इस वाले पर्सन को तो कुछ मिलेगा नहीं। तो यहाँ पर यही है कि अगर आप कोई जो ए है, मतलब सॉरी जो बी है, जो प्रायर मॉर्टगेजी अगर कोई फ्रॉड करता है, मिसरिप्रेजेंटेशन करता है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, सब्सिक्वेंट मॉर्टगेजी को सबसे पहले पैसे मिलते हैं। I hope आपको ये सेक्शन समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है so please like, share and also subscribe my YouTube channel Josh legal knowledge. Thank you.